मीना कुमारी से धरवेंदर के नजदिक्यों भाली बात से खबा कामल अमरोही ने बदला लेने की ठानी थी कहते है यही वज़ा थी कि साल 1983 में आई फिलिम रजिया सुल्तान में कामल अमरोही ने ऐसा सीन रखा था जिसमें धर्वेंदर का मुझ काला किया जाना था जिहां आपने बिलकुल सही सुना बॉलिवूड के लेजेंडरे स्टार धर्वेंदर से जुरे धेरों खिस्तों में लेक्टर की तारीफ लेक्टर की लाइफ से जुरा एक इंडिस्टिंग किस्सा आज हम आपको बठाएंगी एक इसा है धर्वेंदर ओड फिल्म इंडिस्टिंग की नाम से फैमर स्वी मीना कुमारी से शुरा हुआ ऐसा कहा जाता है कि धर्वेंदर के केरियर को शाय दिने वाले कोई और नहीं मीना कुमारी ही थी एसल में मीना कुमारी एक समय इंडिस्टिंग की चोटी की एक्टर्स थी और उनका होना ही फिल्मों के सुपर हीट होने की गारेंटी माना जाता था प्रहरान जो कि सहाज हम आपको सुनाने जा रहे हैं और मीना कुमारी और हिमैन की एक फिल्म से जुरा हुआ है कहते हैं एक फिल्म थी साल 1976 में आया था और इस फिल्म का नाम था फूल और पत्थर इस फिल्म में धर्बंदर और मीना कुमारी की जुरी दर्शकों को देखने को मिली थी वह इस फिल्म के रिलीज के साथ दो और बात एक साथ हुई थी पहली के इस फिल्म में धर्विंदर सबसे पहली बार एक्षन हिरो के रूप में जिराय थे वह इस फिल्म के रिलिज के साथ ही मीना कुमारी और धर्विंदर के वीच अफ्यार की अफ़ा भी पूरिक इंडिस्ट्री में फैल गई थी कहते है कि मीना कुमारी की पती कमाल अमरोही को जब एक ख़बर मिली तब वो वेहद नराज हो गए थे फिर मीडिया रिपोर्ट के माने तो मीडिया रिपोर्ट अक्सर या यू समझे लिजे मीडिया रिपोर्ट में ऐसा दवा किया जाता है कि मिना कुमारी से धर्वेंदर की नजीजिक्यों वाली बात से खाफा कमाल अम्रोही ने बदला लेने की ठानी थी कहते हैं यह वज़ा थी कि साल 1983 में आई फिलिम रज्या सुल्तान में कमाल ने एक सिंद रखा था जिसमें धर्वेंदर को मूँ काला किया जाना था और यह सब धर्वेंदर से बदले लेने की नियत से किया गया था खेर धर्वेंदर और मिना कुमारी की अफेल लोब स्टोरी तीन सालों तक चला और मिना कुमारी हुआ भिनित्री थी जो धरविंदर को इंडिस्टी में चनले बुलने का तरीका सिखाया था लोर कामाल आमरोही मीना कुमारी की पती थी खेर मीना कुमारी कामाल आमरोही पर कुछ इस तरह फिदा हुई कि उन्होंने साधी सुधा कामाल आमरोही से साधी कर लिये करल उसके बाद मिना कुमारी की जितकी में धारमजी भी आये थे खैर आखरी में धारमजी से जब दिल तूटा मेना कुमारी थो नसी के रहने लगे suffering कि आकरी समय में फेफ़डा हो गया गले के फेफ़डा हो गया जिसे हम एकंसर कह सकते है पर आखरी काल में उसे इस दोनिय कीजिगा